Hello guys welcome back to another video or बहुत दिन के बाद में वीडियो बना रहा हूं रatin का एक्जाम चलुछ रहा था थो ठीशाश और टाइम मिला एक वीडियो बना रहा हूं। गाइज, कुछ दिन पहले हैं, मैं ने एक वीडियो बनाया था तो उस वीडियो में मुझे बहुत सारा कॉमेंट आए कि भाई मेरा काम नहीं कर रहा है तेरा डिवाइस रूट है और यह बताओ मोटो फोर में कैसे अन कर सकते हैं तो आज इस वीडियो में हम उसी के बार में बात करेंगे चलिए सुरू करते हैं तो जैसा कि मैंने बताया उस वीडियो में मुझे सरे कमेंट तो पहले बात करते हैं कि मेरा डिवाइस रूट है या झाल मेने ताफ इंहाँ मेरा डिवाइस रूट यह pom एप बता रहे आप ऐसा भी हो सकता, आपने कुछ गलत किया हो, तो वो मैं कुछ नहीं कर सकते, लेकिन मेरा device रूटेड नहीं है, बीना रूट किये, मैंने वो वीडियो बनाया था, अब आते हैं, Moto E4 में कैसे कर सकते हैं, तो guys, Moto E4 में आप नौटिफिकेशन LED, नोटिफिकेशन के लिए नहीं कर सकते जो कि बाइट डिफॉल्ट है अब आप लेनवों के फोरम में देख सकती है आप स्क्रीन में आ रहा है उसमें लिखा है कि वो बंद कर दिया गिया है आप सेट नोटिफिकेशन एलेडी को चार्जिंग या लो बैटरी के टाइम में दे इसलिए मैं बता दे रहा हूं आपको कैसे करना है तो देखे पहले आपको जो मुबाइल उसको रूट करना पड़ेगा उसके बाद क्या करना होगा आपको कुछ नहीं बस एक डाउनलोड करना होगा जिसका नाम मुझे भी याद नहीं है मैं आपको डेस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं अब उस एप को यूज करके नोटिफिकेशन एलडी ओन कर सकते हैं मोटोई 4 में तो आशा करतो आपको वीडियो पसंद आई है और इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिए ताकि जबी भी मैं वीडियो अपलोड करो आपके पास पहुंच जाए तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में गुडबाई